जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel Political Tamasha with dr.Arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं, तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल का मेंबरशिप ऑप्शन खुला हुआ है जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। उस लिंक पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। जब इस चैनल पर 50 मेंबर्स हो जाएंगे तो एक मेंबर ओनली वीडियो अपलोड किया जाएगा वीकली, जिसे सिर्फ मेंबर्स ही देख सकेंगे। तो चलिए आज के सियासी तमाशे के सफर को शुरू करते हैं।
हमारे क्रिकेट के रिश्तों को भी 75 वर्ष पूरे हो गए हैं। क्रिकेट की फील्ड पर मुकाबला जितना रोचक होता है, उतनी ही गहरी ऑफ द फील्ड हमारी दोस्ती है। पिछले साल जब महान शेन वॉर्न का निधन हुआ तो australia के साथ कोटि-कोटि भारतीयों ने भी शोक मनाया।
papua new guinea अब से दुनिया का इकलौता सुपर पावर मुल्क बन चुका है। यूनेस्को भी papua new guinea को दुनिया का सबसे सुप्रीम मुल्क डिक्लेयर करेगा महानेता के इंस्ट्रक्शंस पर। दोस्तों, ये जो ढोल नगाड़े वाला सियासी तमाशा यानी विदेश में जो इवेंट मैनेजमेंट का सर्कस चल रहा है ना, उस तरह का विदेशी सर्कस वैसे तो पहले साल में 2-3 बार होता था, लेकिन इस बार थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट के साथ दिखाया जा रहा है। दरअसल कर्नाटक वाली फजीहत को जल्दी से भुलाने की कोशिश है, नहीं तो क्वाड मीटिंग कैंसिल होने के बाद इस दौरे की ना कोई अहमियत रह गई और ना ही कोई जस्टिफिकेशन। लेकिन सारी मशीनरी और ताकत झोंक रखी है सिर्फ ये दिखाने के लिए कि कर्नाटक में सीएम हारा है, वरना हमारे बड़े साहिब तो देवों के देव हैं दुनिया की नजरों में।
तो दोस्तों, australia में होने वाली क्वाड मीटिंग अमेरिका के प्रेसिडेंट जो बाइडन ने ये कहते हुए कैंसिल कर दी कि अमेरिका के घरेलू मसले सुलझाने हैं, वक्त नहीं निकाल पाऊंगा। लेकिन महानेता तो पहले ही सिडनी में इंडियन एक्सपैट्रेट्स के सर्कस की बुकिंग कर बैठे हैं और मुल्क में चुनाव भी निपट गए हैं। मुल्क में सब चंगा है, कोई लोकल मुश्किलें तो है ही नहीं। इसीलिए साहेब निकल पड़े हैं भ्रमण पे। छोटे छोटे टापुओं पर फील ले रहे हैं महाराज वाली। डंके के लिए माइक, कैमरा और दिहाड़ी एंकरों की फौज तो है ही। खैर, papua new guinea के गवर्नर जनरल ने फिजी के साथ मिलकर modi को हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड यानी सर्वोच्च नागरिक सम्मान का तमगा पहना दिया है। टॉमी मीडिया खुशी से झूम उठा। फिर उस जजीरे से निकलकर modi जी पहुंचे australia. वहां के प्रधानमंत्री एंथोनी अल्बानीस विश्व गुरु के वेलकम के लिए तैयार बैठे हुए थे। एएनआई ने सोचा कि अब तो रेड कारपेट में फूल बरसेंगे, रोड शो होगा, फोटो खिंचेगी, modi modi के नारे लगेंगे। इसी हड़बड़ी में एएनआई ने ऑस्ट्रेलियाई हाई कमीशन की जगह उनके australia के पीएम का नाम ठूस दिया। लेकिन modi ने 8000 करोड़ के जहाज से उतर कर देखा तो उनके वेलकम के लिए सामने बस एक बाबू खड़े थे। एएनआई विश्व गुरु की बेइज्जती कैसे लिखे, नौकरी पर सवाल था, लेकिन विदेश का मसला है, आखिरकार सच लिखना ही पड़ा। कहने का मतलब यह है कि australia के फॉरेन मिनिस्ट्री के एक ऑफिसर बैरी ओफोरेल ने नरेंद्र modi का वेलकम किया था, लेकिन एएनआई ने modi जी की इज्जत बचाने के लिए और भारत की जनता को बेवकूफ बनाने के लिए australia के प्राइम मिनिस्टर का नाम बता दिया। यही है भारतीय मीडिया की विदेश में ताकत। विदेश में ताकत से याद आया यूक्रेन। काफी ताज्जुब की बात है कि टॉमी मीडिया के मुताबिक एक फोन कॉल करके यूक्रेन में जंग रुकवा देने वाले महानेता जी मणिपुर फोन काहे नहीं लगा पा रहे हैं। फोन में शायद बैलेंस नहीं है या फिर शायद नेटवर्क नहीं है। शायद papua new guinea के प्राइम मिनिस्टर जेम्स मरापे को फोन पर विश्वगुरु बनने का रास्ता बता रहे होंगे, उसी में बिजी होंगे। खैर दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के papua new guinea दौरे पर अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में फाइनेंस मिनिस्टर रहे यशवंत सिन्हा ने तंज किया है। दरअसल modi जी जब papua new guinea पहुंचे तो वहां के प्रधानमंत्री जेम्स मारापे ने एयरपोर्ट पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र modi का सम्मान पैर छूकर किया था। अब यशवंत सिन्हा ने पीएम modi के इस दौरे को लेकर तंज करते हुए ट्वीट करके लिखा है कि मेरी योजना अगले लोकसभा चुनाव में papua new guinea से modi के टिकट पर लड़ने की है। उम्मीद है कि मुझे वो टिकट देंगे।
दोस्तों, bjp की कमान modi और अमित शाह के हाथों में आने के बाद से यशवंत सिन्हा नाराज चल रहे थे और उन्होंने आखिरकार bjp छोड़ दी। वैसे आप लोगों को बता दूं कि papua new guinea के प्रधानमंत्री जेम्स मरापे पहले फाइनेंस मिनिस्टर थे और फाइनेंस मिनिस्टर रहते हुए ही जेम्स मरापे के खिलाफ करप्शन के इल्जाम लगे थे। papua new guinea की एंटी करप्शन बॉडी ने तब के प्रधानमंत्री और मरापे के खिलाफ गिरफ्तारी का वारंट जारी कर दिया था। इसके बाद अप्रैल 2019 में मरापे को फाइनेंस मिनिस्ट्री के पद से इस्तीफा देना पड़ा था और बाद में प्रधानमंत्री ने भी इस्तीफा दे दिया था। मरापे ने पीपल्स नेशनल कांग्रेस पार्टी भी छोड़ दी और पांगू पार्टी में शामिल हो गए। इस्तीफे के दौरान मरापे ने कहा था कि हमारे पास एक ऐसी सरकार है जो बड़े कॉरपोरेट के इंटरेस्ट को बचाना चाहती है। इसके एक महीने बाद ही सांसदों का सपोर्ट हासिल करके मरापे प्रधानमंत्री बन गए। ऑपोजिशन के पास नो कॉन्फिडेंस मोशन के लिए न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ यानी संख्या बल नहीं था। प्रधानमंत्री बनने के बाद मरापे ने कहा था कि वो 10 साल में papua new guinea को दुनिया का सबसे अमीर काले ईसाइयों का देश बनाएंगे। पिछले साल संसदीय चुनाव में मरापे की पार्टी ने 36 सीटें जीती थी। छोटी पार्टियों और इंडिपेंडेंट सांसदों के सपोर्ट से गठबंधन की सरकार बनी और संसद में मरापे प्रधानमंत्री चुन लिए गए। कहने का मतलब ये है कि कई क्वालिटीज में modi जी के साथ उनकी बड़ी सिमिलरिटीज हैं और बाकी का सेटअप फॉरेन मिनिस्ट्री के सौजन्य से साफ-साफ जमाया हुआ दिखाई देता है। इसे ही सो कॉल्ड अमृत काल की सो कॉल्ड डिप्लोमेसी माना जाएगा। खैर, डिप्लोमेसी से याद आया g20 की बैठक और कश्मीर। दरअसल दोस्तों, कश्मीर में बंदूकों के खौफ में हो रही g20 की बैठक से कल चीन समेत 5 मुल्कों ने किनारा कर लिया है। जानकारों के मुताबिक modi सरकार श्रीनगर में g20 की बैठक के जरिए दुनिया को शायद ये पैगाम देना चाहती है कि वहां सब कुछ नॉर्मल है। पाकिस्तान ने श्रीनगर में होने वाली बैठक का विरोध किया था, लेकिन अब चीन, तुर्की और सऊदी अरब ने भी इस बैठक में शामिल होने से मना कर दिया है। सबसे अहम बात यह है कि egypt यानी मिस्र को स्पेशल गेस्ट के तौर पर बुलाया गया था, लेकिन मिस्र भी बैठक में शामिल होने नहीं आया है। मिस्र के शामिल नहीं होने का फैसला सबसे ज्यादा चौंकाने वाला है, क्योंकि सिर्फ 4 महीने पहले ही मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल फतह अल सीसी 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के मौके पर चीफ गेस्ट थे और भारत ने ही मिस्र को g20 की बैठक में स्पेशल गेस्ट के तौर पर बुलाया था।
अब खास बात यह है कि मिस्र ने इस इनविटेशन को कबूल भी किया, लेकिन आखिरी वक्त में बैठक में शामिल होने से इनकार कर दिया है। दूसरा झटका सऊदी अरब से मिला है, क्योंकि भारत और सऊदी अरब के रिश्ते पिछले कुछ सालों में खासकर नरेंद्र modi के प्रधानमंत्री बनने के बाद बहुत ज्यादा बेहतर हुए हैं। अब जानकारों की माने तो यूक्रेन जंग के बाद एक नया मल्टीपोलर वर्ल्ड आया है। इस दौरान सऊदी अरब ने यह बताने की कोशिश करी है कि वो किसी भी गुट में नहीं है। हाल ही में हुई अरब लीग की बैठक में सऊदी अरब ने यूक्रेन के प्रेसिडेंट जेलेंस्की को बुलाया था। जेलेंस्की ऐसे पहले गैर अरब लीग के नेता हैं जिन्होंने अरब लीग की बैठक को एड्रेस किया। जानकारों का मानना है कि सऊदी अरब ये पैगाम देना चाहता है कि वो स्ट्रैटेजिक ऑटोनॉमी और पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी की तरफ जा रहा है और उसका अपना नेशनल इंटरेस्ट सबसे अहम है। जानकार इसी रेफरेंस से जोड़कर सऊदी अरब के श्रीनगर की बैठक में शामिल नहीं होने को देख रहे हैं। वहीं चीन जिस तरह पाकिस्तान का सपोर्ट करता है, जाहिर है वो कश्मीर में होने वाली किसी मीटिंग में शामिल नहीं होगा। चीन ने इससे पहले अरुणाचल प्रदेश और लद्दाख में होने वाली बैठकों में शामिल होने से भी मना कर दिया था। चीन ने इस फैसले से जो पैगाम दिया है वो एकदम साफ है कि वो भारत का विरोधी है। रही बात तुर्की की, तो अर्दोगान जब भी इस्लामिक दुनिया को एड्रेस करते हैं तो कश्मीर की बराबरी फिलिस्तीन से करते हैं। अर्दोगान ने कश्मीर के मुद्दे पर संसदीय समिति का गठन भी किया है, जिसका भारत ने जमकर विरोध किया। तुर्की कश्मीर के मामले में पाकिस्तान की पॉलिसीज का सपोर्ट करता आया है, इसीलिए इस बैठक से किनारा करने पर कोई ताज्जुब नहीं होना चाहिए। खैर, कश्मीर में हो रही g20 की बैठक से चीन समेत पांच मुल्कों के किनारा करने को लेकर जब एक फ्रेंच जर्नलिस्ट समेत कुछ इंडियन जर्नलिस्ट ने केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह से कड़े सवाल पूछे तो मंत्री जी अपने घटियापन पर उतर आए। दरअसल सरकार को अपने टॉमी मीडिया पर बहुत भरोसा है, जो मलाई खाकर bjp IT cell की एक जैसी स्क्रिप्ट चलाते रहते हैं, लेकिन टेलीग्राफ उनमें से नहीं है। उसने सवालों और मंत्री जी के जवाब को हूबहू सामने रख दिया है। हिंदी पट्टी और साउथ के अखबारों में यही फर्क है, इसीलिए वहां अखबार बिक कर नहीं छप कर बिकते हैं।
मिलते हैं अगले वीडियो में किसी दूसरे नए सियासी तमाशे के साथ। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो www.patreon.com/dr Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे YouTube चैनल का मेंबरशिप ऑप्शन खुल चुका है जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। उस लिंक पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। और जब इस चैनल पर 50 मेंबर्स हो जाएंगे तो एक member only video weekly upload किया जाएगा जिसे सिर्फ मेंबर्स ही देख पाएंगे। आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।